बिन्नी और टोनी की दौड़, हार का सबक। एक बार की बात है, एक छोटा सा खरगोश जिसका नाम था बिन्नी, जंगल में खुशी खुशी कूदता हुआ घूम रहा था। वह हमेशा तेज दौड़ता और कहता, मैं सबसे तेज हूँ, कोई मुझे हरा नहीं सकता। जंगल में एक कछुआ, जिसका नाम था टोनी, रहता था, जो बहुत धीमा चलता था। बिन्नी ने टोनी को देखकर हंसते हुए कहा, तुम इतने धीमे चलते हो, तुम्हें तो जीतने का सपना भी नहीं देखना चाहिए। टोनी मुस्कुराया और बोला, अगर तुम चाहो तो हम दौड़ लगा सकते हैं, देखते हैं कौन जीतता है। बिन्नी ने सोचा, अरे ये तो बड़ा मजेदार होगा, मैं तो आराम से जीत जाऊंगा। तो उन्होंने दौड़ की शुरुआत की। जैसे ही दौड़ शुरू हुई, बिन्नी तेजी से दौड़ने लगा और कुछ ही समय में बहुत आगे निकल गया। वह सोचने लगा, टोनी तो बहुत पीछे है, क्यों ना थोड़ा आराम कर लूं। वह एक पेड़ के नीचे आराम से सो गया। उधर टोनी धीरे धीरे बिना रुके अपनी चाल में आगे बढ़ता रहा। वह जानता था कि वह तेज नहीं है, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह चलता गया और चलता गया। जब बिन्नी जागा तो उसने देखा कि टोनी फिनिश लाइन के बहुत पास पहुंच चुका है। बिन्नी ने जल्दी से दौड़ लगाई, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। टोनी ने फिनिश लाइन को पार कर लिया और बिन्नी को देखे बिना ही जीत का आनंद लिया। बिन्नी ने देखा कि टोनी ने उसे हरा दिया और उसकी आंखों में हार की निराशा थी। बिन्नी ने टोनी के पास जाकर कहा, मुझे लगा कि मैं जीत ही जाऊंगा, लेकिन तुमने ऐसा कर दिखाया जो मैंने सोचा भी नहीं था। मुझे शर्म आ रही है कि मैंने तुम्हारी धीमी चाल का मजाक उड़ाया। टोनी मुस्कुराते हुए बोला, हर किसी की अपनी गति और शैली होती है। मैं धीमा हो सकता हूं, लेकिन मैं लगातार चलता रहा। तुम्हारी तेजी अच्छी है, लेकिन धैर्य और निरंतरता भी उतनी ही महत्वपूर्ण होती है। बिन्नी ने टोनी की बातों को समझा। बिन्नी ने टोनी की बातों को समझा और कहा, तुमने मुझे एक महत्वपूर्ण सबक सिखाया है। धन्यवाद।